अस्सलाम वालेकुम हेलो दोस्तों, आप लोग लिए लेके आया हूँ एक और अच्छी कंपनी की वैकेंसी जो कि NABIL A.ABU NHAYA and partner company के नाम से जाना जाता है। नबुल अल नायाब जो है ये Saudi Arabia की कंपनी है, जिसकी क्लाइंट इंटरव्यू दिल्ली में है 26 मार्च 2023 को। पहले भी मैं इस पर वीडियो बनाया हूँ, लेकिन ये जो है जितनी भी कैटेगरी देख सकते हैं इसका शटडाउन प्रोजेक्ट है। छः से नौ महीना के लिए शटडाउन प्रोजेक्ट रखा है, इसमें उसी हिसाब से चार्ज भी लिया जाएगा आपको। <clears throat> चार्ज दो साल के हिसाब से नहीं, छः महीना और नौ महीना के हिसाब से ही लिया जाएगा, चार्जेस कम रहेगा। तो जो भी बंदे को जाना है हमारा कमेंट में कमेंट करें, मैं उसका ऑफिस का नंबर, ऑफिस का एड्रेस प्रोवाइड करा दूँ। कल ही इंटरव्यू है, देख भी सकते हैं आप 26 मार्च 2023 को। तो जो भी बंदे दिल्ली में हैं वो जाके इंटरव्यू फेस कर सकते हैं, कमेंट करें और ऑफिस का नंबर, ऑफिस का एड्रेस प्रोवाइड किया जाएगा। और सबसे ज़रूरी बात, जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या कैटेगरी है। स्क्रीन पर डालने का मतलब यही होता है कि आप खुद भी देख सकते हैं क्या कैटेगरी है, कितनी कंटिन्यूटी है, कितनी सैलरी लगाई गई है, क्या फूड का मेंशन किया गया है, कितने एज लिमिट है। तो चलिए मैं बताता हूँ। पहला है वर्क परमिट रिसीवर, <clears throat> पच्चीस कंटिन्यू चाहिए, जिसकी सैलरी पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये लगाया गया, दो सौ रुपया प्लस दो सौ है फूड, यानी दो सौ रुपया जो आपको दिया गया है वो खाने के लिए दिया गया है। देखिए मेंशन भी किया गया, प्लस दो सौ जो है वो फूड के लिए है। तो दूसरा है सेफ्टी ऑफिसर, सेफ्टी ऑफिसर में बीस कंटिन्यू चाहिए, जिसकी सैलरी पच्चीस से तीन हज़ार रुपया, इसमें दो सौ रुपया खाने का दिया, यानी कि खाने के लिए आपको दो सौ रुपया किया, कोई भी कैटेगरी हो, कोई भी जॉब हो, उसमें दो सौ रुपया ही दिया गया। civil foreman चाहिए, पच्चीस कंटिन्यू अठारह से पच्चीस सौ रुपया, अच्छी सैलरी लगाई गई है, देख भी सकते हैं आपको जो है civil foreman के लिए। चौथा है मेसन, तीस कंटिन्यू है, जिसकी बारह से तेरह सौ रुपया सैलरी लगाई गई है और अच्छी भी सैलरी लगाई गई। मेसन का भी सैलरी ठीक ही ठाक है और प्लस ओवर टाइम भी आपको दिया जाएगा। तो शटरिंग कारपेंटर चाहिए तीस कंटिन्यू बारह से तेरह सौ इसका भी लगाया गया है। steelfixer चाहिए बारह तेरह सौ इसका भी लगाया गया। पेंटर चाहिए, स्प्रे पेंटर चाहिए दस कंटिन्यू, जिसकी सैलरी बारह सौ से बारह सौ से तेरह सौ रुपये लगाया गया है, इसमें भी दो सौ रुपये खाने का दिया गया है। हेल्पर चाहिए, सौ कंटिन्यूटी हेल्पर चाहिए, वो भी बंदे हेल्पर में जा सकते हैं, इसमें मेंशन भी किया गया कोई भी बंदे है और कोई भी जॉब, ये जो जॉब देख सकते हैं इसमें मेंशन किया है नए बंदे कोई भी बंदे ट्राई कर सकते हैं। तो हेल्पर में कोई भी बंदे आसानी के साथ ट्राई कर सकते हैं। जो भी जिनको काम पता है, नहीं पता है, फर्स्ट टाइम जाना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा ऑफर है। और सैलरी भी नौ सौ से हज़ार रुपया लगाया गया है, प्लस ओवर टाइम आपको मिल मिलेगा। तो नौ सौ से हज़ार रुपया कम नहीं है हेल्पर के लिए, क्योंकि उनको कुछ काम पता नहीं रहता, एक बार एक्सपीरियंस हो जाए गल्फ का, फिर दूसरे कंपनी में अच्छी कंपनी सैलरी में ट्राई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं एज लिमिट भी मेंशन किया गया, बाईस से लेकर सैंतीस साल तक एज लिमिट है। आठ घंटे की ड्यूटी रहेगी, आठ घंटे के बाद आपको मेडिकल, आठ घंटे के बाद आपको ओवर टाइम मिलेगा। छः से नौ मंथ जो है इसका लिमिट है। छः से नौ मंथ में आप कंफ्यूज ना हो, छः या नौ महीना दो, दोनों में से कुछ रह सकता है कम मैक्सिमम।
जो है नौ महीना रख सकता है, मिनिमम छः महीना। तो छः महीना नौ महीना में जो है आपको रिटर्न कर रिटर्न कर दिया जाएगा। यानी कि नौ महीने का ही ज़्यादातर लेटेस्ट नौ महीना तक ही आपको रख सकते हैं Saudi Arabia में, उसके बाद आपको रिटर्न किया जाएगा। तो अच्छा मौका है, जो भी बंदा जाना चाहते जाना चाहते हैं तो हमारे कमेंट कमेंट करें, मैं उसको ऑफिस का नंबर, ऑफिस का एड्रेस, आप जाके कल इंटरव्यू फेस कर सकते हैं। आप और भी जानकारी चाहिए तो ऑफिस वाले को कॉल करके डायरेक्ट बात कर सकते हैं और जो भी चार्ज रहेगा उनसे ही कांटेक्ट करके आप पूछ सकते हैं। हमारा कॉमन कमरा ऑफिस का नंबर मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा और ऑफिस वाले से आप चार्ज पूछ सकते हैं, मेडिकल का पूछ सकते हैं। हमारे हिसाब से मेडिकल इसमें कम ही चांस है कि होगा। तो नौ महीने का प्रोजेक्ट तो अच्छा मौका है। और एक बार और रिमाइंड करा दूँ, जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ध्यान रखिए।